नमस्कार, capital TV देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ पूजा। ब्रेकिंग नाउ में बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल को Delhi High Court से बहुत बड़ा झटका लग गया है। अरविंद केजरीवाल की जमानत याचिका की अर्जी को High Court ने खारिज कर दिया है। अरविंद केजरीवाल जमानत के लिए High Court पहुंचे थे, जहां काफी दिन पहले ही सुनवाई हो गई थी, लेकिन आज High Court ने अपना फैसला सुना दिया है और अरविंद केजरीवाल की अर्जी को खारिज कर दी गई है। मतलब कोई जमानत अरविंद केजरीवाल को नहीं मिली है, केजरीवाल को जेल में ही रहना होगा। बहुत बड़ा झटका अरविंद केजरीवाल के लिए और पूरी की पूरी आम आदमी पार्टी के लिए। तो इससे जुड़ी तमाम बड़ी अपडेट आपको बताएंगे। मेरे साथ जुड़े हुए हैं capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar. अभी कुछ देर पहले ही हम चर्चा कर रहे थे और आपने बताया था कि राहत मिलने की तो उम्मीद नहीं है, High Court ने याचिका खारिज कर दी है। कितना बड़ा झटका?
देखिए, मैं शुरू से कह रहा हूं, दिल्ली का बच्चा बच्चा जानता है कि अरविंद केजरीवाल और उसके चट्टे बट्टों ने शराब घोटाला करके करोड़ों रुपए बनाए। साउथ लॉबी के साथ मिलके अरविंद केजरीवाल ने एक, जिसको कह सकते हैं, हालांकि ये शब्द इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, वो बड़ी पूजनीय है, वंदनीय है हमारे मिथिकल में, एक कामधेनु गाय जो हमेशा दूध देती है। तो ये घोटाला जो था कि कंटिन्यूअस सिलसिलेवार से पैसा झड़ता रहे, रोज कमाई होती रहे, करोड़ों रुपए रोज आता रहे, इतनी ज्यादा भूख थी इस तिहाड़ी चीफ मिनिस्टर को। ऐसा सिस्टम इसने बनाया था कि जिसके तहत इसको क-, जितना दारू बिकेगा उतना माल आम आदमी पार्टी को आएगा। ये बच्चा बच्चा जान रहा है। You can not fool agencies. तो एक तो आप समझ लीजिए कि ये ओपन एंड शट केस था, ये ओपन एंड शट केस है, और इसलिए इनके पास अपनी बेगुनाही को साबित करने के लिए कोई पॉइंट नहीं है अभिषेक मनु सिंघवी के पास। तो वो क्या उठाते हैं? वो टेक्निकल पॉइंट उठाते हैं। आज High Court में क्या हुआ? आज High Court में जो फैसला आया है, इस चीज के ऊपर आपने ये नहीं कहा कि हम तो इनोसेंट हैं, हमने घोटाला नहीं किया, हमारे खिलाफ कोई सबूत नहीं है, सबूत दिखाइए, सबूत को हम चैलेंज करेंगे। ये आप कहते नहीं हो, ये प्रेस कॉन्फ्रेंस में लोग कहते हैं। ये जितना आम आदमी पार्टी के मदारी लोग हैं ना, और टेलीविजन चैनल वालों को पैसे देकर के वो एड चलवाते हैं, तो जो कुछ भी वर्बेटम वो बोलता है वो सीधे सीधे चल जाता है। वो यहां बाहर आकर के बोलेंगे कि मैं तो इनोसेंट हूं जी, और कोर्ट में जाकर के क्या कहते हैं कि ईडी ने गलत गिरफ्तार किया। गिरफ्तारी गलत क्यों? क्योंकि देखिए ये टेक्निकल पॉइंट है, ये टेक्निकल पॉइंट है, वहां इनोसेंस के ऊपर नहीं बातचीत चलेगी।
वहां क्या कह रहे थे कि आपने जो है ये गारंटी अरेस्ट आपने किया, आपने जो अरेस्ट किया मेरे मुवक्किल को अंदर रखने के लिए उस इंटेंशन से जो है आपने जेल में उसको गिरफ्तार किया, वो ऑलरेडी ईडी के गिरफ्त में थे, उनको इंटरिम बेल मिला सुप्रीम कोर्ट से और इसलिए आपने जो है यहां पे आकर के ये सारा काम किया। ये इनका आर्गुमेंट था और इसलिए ऑन टेक्निकल ग्राउंड सिंघवी साहब ने ये आर्गुमेंट दिया कि अरविंद केजरीवाल की गिरफ्तारी गलत है, वो इलीगल है, गिरफ्तारी इलीगल है, वो इनोसेंट वाली बात नहीं है। वो टेक्निकल पॉइंट उठा रहे हैं कि गिरफ्तारी जो है वो कानून के मुताबिक नहीं हुई। भाई आपने चोरी की, घोटाला किया, आप इनोसेंट हैं नहीं है, उसके आधार पर नहीं हो रहा। अब कोर्ट में बहस हो गई तो आज फैसला आ गया। Justice Neena Bansal Krishna disposed of Kejriwal's bail plea with liberty to approach the trial court for the relief. It cannot be said that the arrest was, was, was without any justifiable reason or is illegal. सीधे सीधे वर्डिक्ट दिया गया कि किसी भी तरीके से, किसी भी एंगल से जो CBI ने जो आपको गिरफ्तार किया वो इलीगल नहीं है। मतलब CBI ने जो कार्रवाई की वो इलीगल है। आपके क्या प्ली था कि CBI ने इलीगल एक्शन लिया, कोर्ट ने, हाई कोर्ट ने कह दिया भाई लीगल एक्शन है। अब आगे कहा, so far as the bail application is concerned it has been disposed of with liberty to approach trial court. इन्होंने दो प्ली किया था, वो प्ली ये था कि एक तो अरेस्ट इलीगल है और अरेस्ट इलीगल है तो हमें छूट दे दीजिए, बेल दे दीजिए। तो कोर्ट ने कहा कि अरेस्ट जो है वो लीगल है और बेल लेना है तो वापस जाओ राउज एवेन्यू कोर्ट। तो राउज एवेन्यू कोर्ट वापस जाएंगे। अब इनके पास दो रास्ते हैं। एक रास्ता है कि हाई कोर्ट ने ये जो गिरफ्तारी है उसको लीगल बता दिया, तो उसको फिर से इलीगल बताने के लिए ये सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं। और मुझे तो लग रहा है कि जितनी बार अपीयर होते हैं सिंघवी साहब बनता रहता है, चार्ज तो लेते ही है।
शांत तो नहीं बैठेंगे, जाएंगे जरूर से।
भाई जाएंगे, उनको जाना ही चाहिए। अच्छा वकील, भाई आप देखिए एक आदमी वो इतने सारे केसेस, दिल्ली का पैसा लग रहा है, को केजरीवाल का पैसा थोड़े लग रहा है।
बताया जाता है कि भाई लाखों में लेते हैं, पंद्रह लाख बीस लाख, पता नहीं क्या फीस है उनकी, लेकिन करोड़ों रुपए केजरीवाल के शराब घोटाले में सबसे ज्यादा किसी को फायदा हुआ है तो वो अभिषेक मनु सिंघवी को है। फ्री में काम नहीं करते, तो करोड़ों रुपए जो है उनको, तो वो बोलेंगे कि भाई चलो भाई एक बार हाईकोर्ट चलते हैं, बेल प्ली बाद में होगा, लेकिन अब मामला तो फंस गया, मामला फंस गया, मामला इस तरह से फंस गया कि अब क्या होगा पंद्रह अगस्त को। ये तो छूटे झंडा तो कौन फहराएगा, ये तो अब, अब तो इसके बारे में उनको तय करना पड़ेगा, क्योंकि राहत नहीं मिली CBI के केस में।
झंडा कौन फहराएगा?
अब आप सुप्रीम कोर्ट जाओगे, उसकी लीगैलिटी इलीगैलिटी के ऊपर फिर वहां बहस होगा, एक महीना और टल गया, एक महीना और टल गया, और बेल पिटिशन के लिए जाओगे तो बेल तो मिलने नहीं जा रहा है। मैं आपको क्लियर कट बता दूं, बेल इसलिए नहीं मिलेगा क्योंकि ये बहुत शक्तिशाली व्यक्ति है, बहुत शक्तिशाली व्यक्ति है, he is the chief minister. और जब शक्तिशाली आप इतने ज्यादा हैं तो CBI तो एक ही बात कहेगी कि ये तो अगर बाहर चला गया तो जितने अधिकारी हैं जो इसमें गवाह हैं, दो सौ ढाई सौ के आसपास गवाह हैं, ये सबको इन्फ्लुएंस कर देगा। तो हमारा जब ट्रायल होगा तो कोर्ट में सारे लोग आकर के अपना बयान बदलना शुरू कर देंगे, क्योंकि ये बाहर से जो है धमकी देगा, तो ये बड़ी दिक्कत हो जाएगी हमें। तो वो टेक्निकल इनका जो सीएम होना ये अपने आप में एक बहुत बड़ी दिक्कत है, और ये वजह है कि this is one of the reason why Manish Sisodia is also not getting the bail, कि जब उनका, उनकी बारी आती है बेल पिटिशन की तो ईडी और CBI कह देती है कि हुजूर ये व्यक्ति तो सर्वशक्तिमान है, सत्रह सत्रह मंत्रालय इसके अंडर में था, इसको बाहर छोड़िएगा ही तो किसी सरकार अधिकारी को जो है वो हड़का देगा, उसको इन्फ्लुएंस कर देगा। तो ये सारी चीजें जो है,
लेकिन आम आदमी पार्टी के जितने भी नेता हैं, इनके मंत्री हैं, वो इस आस में बैठे थे कि केजरीवाल जेल से बाहर आएंगे। सरकार तो चल नहीं रही है वैसे जेल से, लेकिन सरकार जो है वो ट्रैक पे आ जाएगी, इस तरह के कई बयान भी सामने आ रहे थे, लेकिन किसी भी कोर्ट से कोई राहत नहीं मिल रही है। तो क्या ये माना जाए पंद्रह अगस्त भी नजदीक है तो इस्तीफा देने का वक्त नजदीक आ रहा है?
देखिए मैं इसके ऊपर कोई पॉलिटिकल कमेंट नहीं करूंगा। आस करना अच्छा है, आशा रखना अच्छा है, लेकिन आम आदमी पार्टी को, देश की जनता को, दिल्ली की जनता को, हर पत्रकार को और वो दलाल किस्म के पत्रकारों को जो पैसे खा करके अरविंद केजरीवाल की दलाली करते हैं, इन सबको, टेलीविजन चैनल और अखबार सबको, ये क्यों हो रहा है, इसमें मैं कोई पॉलिटिकल कमेंट नहीं करूंगा। ऑक्सीजन के बगैर दिल्ली में लोग दम घुट घुट के मर रहे थे और ये अपना आसियाना बना रहा था। कोविड के दौरान इसने अफवाह फैलाकर गरीब बस्तियों से लोगों को यूपी बिहार भेजने का काम किया। रास्ते में कितने लोग मर गए, दिल्ली में कितने लोग मर गए, और ये अपना नौ लाख रुपए का पर्दा कैसा होगा, वियतनाम का संगमरमर कैसा होगा, वो सेलेक्ट करने में लगे हुए थे। मैं बार बार कहता हूं, जीवन एक ही है, डिवाइन जस्टिस यहीं पे होने वाला है, यहीं पे होगा। उसकी लाठी में आवाज नहीं होती, चोट बहुत ज्यादा लगती है।
जी धन्यवाद सर अपडेट के लिए। तो बड़ी अपडेट आपको यही बता रहे हैं कि अरविंद केजरीवाल को झटका लग गया है। आज जो राहत की उम्मीद आम आदमी पार्टी के नेताओं की तरफ से जताई जा रही थी और बड़े-बड़े बयान भी आ रहे थे कि केजरीवाल बाहर आ जाएंगे, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं हुआ है। अरविंद केजरीवाल को दिल्ली के हाईकोर्ट से शराब घोटाले में बड़ा झटका लग गया है। अरविंद केजरीवाल की तरफ से CBI के केस में दायर की गई जमानत याचिका को Delhi High Court ने खारिज कर दिया है। मतलब अब तिहाड़ में ही अरविंद केजरीवाल को रहना होगा। इस बड़ी खबर में मेरे साथ फिलहाल इतना ही। कैमरा पर्सन अशोक के साथ मैं पूजा, capital TV.